नमस्कार दोस्तो आप सभी का बहुत स्वागत है दोस्तो लोंग को बहुत ही पवित्र माना जाता है पूजा पाठ तंत्र मंत्र जोतिश विद्या या फिर खाने का कोई काम हो उसमें लोंग का उपयोग बहुत महत्वपूर्ण होता है लोंग का प्रयोग स्वास्त और स्व और लेकि लौंग को जोती-व्पाए के साथ साथ तंत्र मंत्र में भी सामिल किया जाता है क्योंकि दोस्तों लोंग को o fiftyya का वाःक माना जाते हैं आपकी किस्मत को बदलने और आपके सपनों को पूरा करने के लिए आप लोंग का इस्तामाल कर सकते हैं इसलिए इसलिए अगर आप चाहें, तो आज की इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, ताकि आपको लोंग के जो पुराने जमाने में टोटके किये जाते थे, जिनने करके हर कोई व्यक्ति, एक सुक्सम्रिज जिंदिकी जीता था, एक खुसाल जिंदिकी जीता था, उन टोटकों को जानना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को अंतर तक देखें, और कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरन बली अवशे लिख दें, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोंग के बारे में बात करेंगे, लोंग से उपाय बताएंगे आपको करने के लिए, जैसे करने से कि आप अपने सभी सपनों को पूरा कर सकते हैं, आप अपने किसमत को बदलने का जो सपना अब तक देख रहे थे, आप सोच रहे थे कि हमारी किसमत कब बदलेगी, कब बदलेगी, हम इन मुश्किलों से कब निजात पाएंगे, कब ये मुश्किले हमारी जीवन से चली जा बस जरूरत है कि आप इन उपायों को पूरे विश्वास के साथ करें। दोस्तों कई बार ऐसा होता है जब आप अपने घर में positive energy फील नहीं करते हैं, यानि कि सकाराजमक उर्जा फील नहीं करते हैं, मैसूस नहीं करते हैं, ऐसे में घर का माहुल बहुत ही खराब हो जाता है, घर में कलेश और असांती फेल जाती है, और धन आने के सभी माल रुख जाते हैं घर की तरक्की रुख जाती है दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा ही हो रहा है तो आप इस वीडियो में बताएगे इस उपाय को एक बार अवश्य करें इसके लिए क्या है इसके लिए आप दो लोंग ले ले और एक कपूर की टिक्या ले और साथ ही एक इलाइची लेकर उसके सभी दाने निकाल ले उस इलाइची में जितने भी दाने निकले उन सभी दानों को निकाल ले और उस कपूर की टिक्या के ऊपर रखकर उन लोंग को और इलाइची की दानों को रखकर जला दे जलाते वक्त ओम नमो भगवते वासु देवाई इस मंत्र का चुब करेंगे। इसके अलावा दोस्तों व्यक्ति के जीवन में आदि से ज़धा परिशानिया तो राहु, केटू फैलाते हैं. जीयां दोस्तों अगर राहु, केटू अगर आपकी कुंडली में गलत इस्तिती में बैठ जाए, तो आपका सर्वनास कर देते हैं. इसलिए र आपको परिशान कर रहे हैं, आपकी तरक्की को रोक रहे हैं, आपकी तरक्की में बादा बन रहे हैं, तो आज के बाद ये सभी समझ्याएं, खतम हो जाएगी, दोस्तों अगर आपकी कुंडली में भी राहू गलत स्थिती में है, तो वैं सही हो जाएगा, और अगर नहीं है तो भी आपको उतना ही फाइदा देखने को मिलेगा, इसके लिए वो करना क्या है, कि आपको पांच लोंग अपने तक्ये के नीचे रख करके सो जाना है, और अगले दिन सुबह उठकर अपने नित्य कर्मों से निर्वित हो जाए, इसनानाधी कर ले, और स्वच हो करके, उन कुंडली में से, मेरे परिवार में से, जिस किसी के भी जीवन में राहू, केतु और सनी का दुष्प्रवाब है, वे समाप्त हो जाए, दोस्तों आप यकीन मानिए, कि आपके घर में खुचियां ही खुचियां बर जाएंगी, दोस्तों, अगर आप चाते हैं कि आपके जि अपरदस उपाय वताने वाले हैं, दोस्तों, अपने घर में धन की आवक को हमें सब बनाए रखने के लिए, और धन की बड़ोतरी के लिए, आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप पांच लोंग लेकर, और तीन कपूर की टिक्या ले, अब उन पांच लोंग को खोल लीज यानि गडिक जिस दिसा में घूमती है, उसके विपरित दिसा में एक बार उसे घूमा लीजिए, घूमा लेने के बाद उन तीन लोंग को भी उन कपूर पर रख दीजिए, और जो पहले आपने पांच लोंग ली थी, उन्हें अपने पास ही रखिए, अब आप इन तीनों कपूर को जला कर अपने घर में चारो तरफ घूमा दे, और जब पूरा घून जाए, तो अपने घर के पूरो दिशा की ओर अपने घर में ही उसे कहीं रख दे, जब वह पूरी तरह जल जाएगा, तो उसकी थोड़ी राक बचेगी, उस राक को ले करके, एक लोटे में मुखे दरवाजे पर डाल दे, और पांच लोग को अपने मुखे दरवाजे पर घर के अंदर देखते हुए, अपने पीट के पीछे फेंग दे, मतलब कि आप जैसे अपने घर में अंदर प्रवेश कर रहे हूं, इस प्रकार से खड़े हो जाए, घर के अंदरूनी हिस्ता नहीं छोड़ेगा, और अपने दरवाजा अब बिना पीछे मुड़े देखे ही, उसे बंद करके अपने घर में प्रवेश कर लें, और अगले दिन की सुबह या फिर कम से कम एक घंटा बीच जाए, उसके बाद ही घर से कहीं बाहर जाए, वरना बिलकुल भी बाहर ना जा चुटकारा प्रावत करने के लिए भी लोग का एक जबर्दा सुपाय बताने वाले हैं, दोस्तों को करना क्या है, कि आप किसी भी तिनी सुपाय को करिए, बस आपको साथ बार बजरंग बाहर का पाठ करना है, और हनमान जी को लड़ूं का भोग लगाना है, और साथ में पांच लोग जहां भी आप बैठ करके हनमान जी के लिए बजरंग बाहर का पाठ कर रहे हैं, वहां पर आप पांच लोग भी रख दीजिए, लेकिन ध्यान रहे कि लोग आपकी फूल वाली होनी चाहिए, और देशी कपूर ले करके जब आपके बजरंग बाहर के पाठ प मानद आता है कि उपाय को करने से समस्त्रों पर विजय प्राप्त हो जाती है, तो दोस्तों आज की वीडियो में केवले इतना ही कल फिर आप से मलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दे में जाज़े धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखें, जाए बजरंग बली